सिंपल और टेस्टी रेसिपीज़ के लिए बने रहें मेरे चैनल Aflatoon Zaika पर। सिर्फ जायका नहीं, जज्बात भी।
Welcome friends, आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ Kabuli Pulao बनाने की रेसिपी। बहुत ही पुरानी और Traditional रेसिपी है, कम लोग इसे जानते हैं, तो मैंने सोचा कि चलो इसे शेयर किया जाए ताकि आगे बच्चे भी हमारे इस ट्रेडिशन को जानें कि हमारा Traditional खाना क्या है। तो इसे कैसे बनाया जाता है चलिए देखते हैं। सबसे पहले हरा चना मैंने लिया है, आधा किलो है ये। हरा चना जो है बहुत कम टाइम के लिए मिलता है, इसलिए ये कम बन पाता है, तो जब सीज़न हो तो ज़रूर बनाना चाहिए इसे। तो हरा चना को छील लेना है हमें, इसका छिलका हटा लेना है, आसानी से निकल जाता है। बड़े दाने अगर हों तो ऊपर से थोड़ा सा तोड़कर प्रेस करने से छिलका हट जाता है। जैसे मैंने वीडियो में दिखाया है, बिल्कुल आप ऐसे हटा लें इसे। तो इस तरह से मैंने सारे हरे चने का छिलका हटा लिया है, इसे स्प्लिट कर दिया है, तो ये दाल की तरह हो जाता है। अब हम पुलाव बनाना शुरू करते हैं। तो इसमें तैयारी बस इतनी ही सी करनी होती है, चना छिल जाए तो फिर काम आसान है आगे। तो पतीले में मैंने घी ले लिया है, तीन से चार टेबलस्पून। घी में अच्छा ज़्यादा फ्लेवर आता है इसका। अगर आप चाहें तो ऑयल भी यूज़ कर सकते हैं। एक प्याज को हम ब्राउन कर लेंगे, बाद में गार्निशिंग के लिए यूज़ करेंगे। थोड़े से काजू और किशमिश को मैं फ्राई कर ले रही हूँ, ये भी गार्निश में यूज़ होगा। ऑप्शनल है, आपको मन हो तो बादाम वगैरह भी आप फ्राई करके डाल सकते हैं, या कुछ लोग मखाना भी डालते हैं इसमें फ्राई करके। तो ये मैंने फ्राई करके रख लिया, बाद में हम गार्निश करेंगे इससे। अब साबुत मसाले डालने हैं पुलाव में, तो हमें शिया ज़ीरा लेना है एक टीस्पून, थोड़ा सा जावित्री का फूल मैं ले रही हूँ, दो से तीन छोटा टुकड़ा दालचीनी का, चार से पाँच छोटी इलायची, चार से पाँच लौंग, थोड़ा सा इसमें काली मिर्च भी डालना है, मैं भूल गई थी तो मैंने बाद में डाला, आप इस टाइम पे ही डाल दीजिएगा। दो तेज़पत्ता डाल देंगे हम, सबको हम गर्म घी में डाल देंगे। जब ये स्प्लटर हो जाए, अच्छी सी खुशबू आने लगे, तो हम इसमें चना जो हमने छुड़ा कर रखा है वो डाल देंगे। अगर आपको ऐसा लगे कि हरा चना का छिलका हटाने में ज़्यादा वक्त लग रहा है तो आप साबुत हरे चने से भी बना सकते हैं, मगर ट्राई ज़रूर कीजिएगा। इसे फ्राई कर लेंगे हम, एक से दो मिनट अच्छे से फ्राई कर लेना है घी में। थोड़ा जब इसका कलर चेंज हो जाए तब हम चावल डाल देंगे। चावल मैंने छः ग्लास लिया, छोटा ग्लास से मैं नापती हूँ, अप्रॉक्स पाँच सौ ग्राम है। बासमती चावल है ये, पुलाव वगैरह उससे अच्छा बनता है, तो आप बासमती चावल ही यूज़ करें। इसे मैंने वॉश करके आधे घंटे के लिए भिगो कर रख दिया था। चावल को भी एक से दो मिनट हम फ्राई कर लेंगे, अच्छे से मिक्स करते हुए फ्राई करेंगे ताकि चना और चावल अच्छे से मिक्स हो जाए। अब हम इसमें गर्म पानी ऐड करेंगे। याद रहे पानी आप पहले से गर्म करने के लिए रख दीजिएगा। मैंने भी पहले से बारह ग्लास पानी गर्म करने के लिए रख दिया था। बारह ग्लास मैं इसलिए यूज़ कर रही हूँ क्योंकि छः ग्लास मैंने चावल लिया था, तो उसके हिसाब से डबल मैं पानी यूज़ कर रही हूँ। नमक अब हम डाल देंगे अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग। एक छोटी चम्मच चीनी का ऐड कर लें, इससे टेस्ट बैलेंस हो जाता है।
आधे लेमन का रस ऐड कर लें आप, इससे खिले खिले चावल बनेंगे। मिक्स कर लेंगे सबको हम। जब पानी में अच्छे से बॉयल आ जाए, ऑलरेडी हमने गर्म पानी यूज़ किया है तो बॉयल जल्दी आ जाता है। कवर कर देंगे हम, फ्लेम को लो कर देंगे और पकाएंगे। बीच बीच में चेक कर लेंगे। तो बीच में जब मैंने चेक किया तो मुझे याद आया तो मैंने काली मिर्च बाद में डाला। आप जब साबुत मसाले डालें उस वक्त ही यूज़ कर लीजिएगा। फिर से कवर कर दिया है मैंने, अभी हुआ नहीं था। तो इसी तरह से बीच में आप एक दो बार चेक कर लीजिएगा और ऊपर नीचे कर लीजिएगा चावल को, ताकि चारों तरफ से बराबर पके ये। दो बार मैंने बीच में खोल के देखा, चावल ऑलमोस्ट हो गया है, चेक कर लिया है मैंने। अब हम खुशबू के लिए केवड़ा वाटर ऐड करेंगे इसमें। आप चाहें तो रोज़ वाटर भी यूज़ कर सकते हैं। और ज़बरदस्त सी खुशबू इसकी आए इसलिए ऊपर से भी हम थोड़ा सा घी डाल देंगे। अगर आप ऑयल में बना रहे हैं तब तो ज़रूर ऊपर से डालिएगा, अगर आप पूरा घी में बना रहे हैं तो ऑप्शनल है ये। तो Kabuli हमारा रेडी है। ऊपर से हम गार्निश कर देंगे ब्राउन प्याज से और फ्राई करके जो हमने काजू और किशमिश रखा था उसे गार्निश कर देंगे और बिल्कुल फ्लेम को ऑफ कर देंगे और कवर करके इसे 10 मिनट रेस्ट करने देंगे। किसी भी डिश को फ्लेम ऑफ करने के बाद थोड़ा देर रेस्ट कर देना चाहिए, उससे क्या होता है फ्लेवर सारे इन्हांस हो जाते हैं। तो रेस्ट करने के बाद जब आप सर्व करेंगे तो फ्लेवर सारे खुल के आते हैं। तो मैंने सर्व कर लिया है डिश में। ऊपर से फिर से मैंने गार्निश कर दिया इसे प्याज और काजू और किशमिश से। मैं आपको चेक करके दिखाती हूँ, चना बिल्कुल गल गया है और चावल भी गल गए हैं और खिले खिले से बने हैं। बहुत ही टेस्टी होता है ये ट्रेडिशनल डिश को आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। होप आपको रेसिपी पसंद आई होगी। इसे आप ज़रूर ट्राई करके मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा कि आपको कैसा लगा। आप इसे ग्रेवी वाले चिकन या मटन के साथ ट्राई कर सकते हैं या फिर रायते के साथ भी ट्राई करें, अच्छा लगेगा आपको इंशाल्लाह। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में इंशाल्लाह नई रेसिपी के साथ। अपना ख्याल रखें, मुझे दुआ में शामिल रखें। अल्लाह हाफिज़। Thanks for watching my video.